हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम मौर्यकालीन धार्मिक दशाओं के बारे में देखेंगे, किस प्रकार से धार्मिक दशा थी। बहुत छोटा सा वीडियो है तो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले है मौर्यकालीन भारत में अनेक धर्म और संप्रदाय प्रचलित थे। तो हर समय जो है, चाहे वो मौर्य हो चाहे और भी समय हो, तो उस समय बहुत सारे धर्म होते हैं और संप्रदाय प्रचलित चलन में होते हैं। इस काल में अब हम इस काल में देखते हैं कि सम्राटों की धर्म सहिष्णुता की नीति के विभिन्न धर्मों के उत्थान को प्रोत्साहन दिया। तो यहाँ पर सिर्फ एक धर्म नहीं था, इन्होंने क्या किया, बहुत सारे धर्म को क्या है उसके बढ़ावा करने के लिए, उसको फैलाने के लिए क्या किया, प्रोत्साहन किया। आगे है कौटिल्य ने भारत के प्राचीन धर्म को त्रयी धर्म कहा है। तो कौटिल्य कहते हैं कि भारत का जो प्राचीन धर्म है उसको त्रयी धर्म कहा गया है। कौटिल्य के अनुसार इस काल में ऐसे धार्मिक संप्रदायों की सत्ता थी जो पुराने वैदिक और त्रयी धर्म से भिन्न थे। इन संप्रदायों के लिए कौटिल्य ने विशल और पाषंड शब्द का प्रयोग किया है। तो यहाँ पर उन्होंने उनके जो त्रयी धर्म से जो भिन्न थे तो उन संप्रदायों के लिए कौटिल्य ने ब्रशल ब्रशल एक टर्मोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल की है। ब्रशल कह लें या पाषंड कह लें, ये दोनों एक ही हैं। तो इसके लिए अन्य धर्मों के लिए उन्होंने ब्रशल शब्द का प्रयोग किया है। आगे है अर्थशास्त्र में मात्र शाक्य और आजीवक परिव्राजकों का उल्लेख है, परंतु बौद्ध ग्रंथों में और जैन ग्रंथों में अनेक अन्य जो है पाषंडों का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। पाषंड मतलब अन्य संप्रदाय। आगे है वैदिक धर्म जो है मौर्य युग का प्रधान धर्म था, परंतु इसका स्वरूप क्या हो चुका था इस समय तक, जो प्रधान धर्म था मौर्यों का वो इस समय क्या हो चुका था, बदल चुका था। यानी वैदिक धर्म जो है मौर्यों तक आते आते क्या हो गया था, उसका पूरा स्वरूप बदल चुका था। प्राचीन वैदिक धर्म में मंदिर, मूर्तियों, पूजा के लिए कोई स्थान नहीं था। जो हम प्राचीन वैदिक धर्म में देखते हैं तो यहाँ पर कोई मंदिर नहीं, मूर्ति नहीं हुआ करती थी। लेकिन मौर्य काल में क्या है, मूर्ति पूजा का महत्वपूर्ण स्थान हो गया था। मूर्तियां मंदिरों में स्थापित होने लगी थी। अर्थशास्त्र में मंदिरों में स्थापित विभिन्न देवी देवताओं की मूर्तियों के नाम दिए जाते हैं। तो यहाँ पर अर्थशास्त्र जो कि कौटिल्य द्वारा लिखा गया है उसमें ये वर्णन किया गया है, साथ ही मूर्तियों के नाम भी बताए गए हैं। यहाँ पर कहा गया है कि नगर के मध्य में अपराजित, मतलब नगर पूरा एक मान लीजिए ये एक नगर है, नगर के बीच में क्या है? मध्य में अपराजित और अप्रहित जयंत वैजयंत के कोष्ठक तथा शिव वैष्णव अश्विन तथा श्री एवं मंदिर के गृह स्थापित किए जाते थे। तो जो नगर के बीच में है, ये वाले स्थान पर नगर के बीच में इन सभी के क्या है, मंदिर स्थापित किए जाते थे। आगे संभवतः अपराजित अप्रतिहत जयंत वैजयंत देवराज इंद्र के विविध नाम थे। तो ये किसके नाम है? ये सारे के सारे एक किस्म से पर्यायवाची जो है वो किसके हैं? देवराज इंद्र के ही विविध नाम हैं। वैष्णव कुबेर को कहा जाता था और अश्विन जो है वैदिक देवताओं में से एक थे। श्री लक्ष्मी का पर्याय है। संभवतः मंदिरा भी दुर्गा अथवा काली की भांति कोई प्राचीन देवी रही होंगी। आगे नगर के चार प्रमुख दरवाजों का विभिन्न देवताओं मूर्तियों को स्थापित किए जाते थे। नगर का जो चार दरवाजे हुआ करते थे उन पर भी मूर्तियाँ स्थापित होने लग गई थी मौर्य काल में। तो ब्रह्मा जो है वो उत्तर दिशा में हुआ करते थे। तो ब्रह्मा कहाँ होते थे? उत्तर दिशा में। इंद्र जो है पूरब दिशा में। तो अगर हम इस तरह से देखें तो ये उत्तर है, ये पूरब है, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है। तो उत्तर में हो गए ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी हो गए, पूरब में हो गए इंद्र, यम जो है दक्षिण में यम है और स्कंद जो है वो पश्चिम है। तो इस तरह से क्या है, नगर के जो प्रमुख दरवाजे हुआ करते थे उन दरवाजों पर भी मूर्तियाँ स्थापित की जाती थी। जैसे कि उत्तर वाले दरवाजे में ब्रह्मा की और दक्षिण वाले दरवाजे पर यम की, पूरब वाले दरवाजे में इंद्र की और पश्चिम वाले में स्कंद की। तो एक ये नगर है, इसके जो चार दरवाजे होंगे वो उन पर ये जो है मूर्तियाँ बनाई जाती थी। आगे देखते हैं वरुण जो है, वरुण, नागराज और संकर्षण देवताओं का भी अर्थशास्त्र में उल्लेख है। तो कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किन देवताओं का अर्थशास्त्र वर्णन करता है, तो वरुण हो गया, नागराज हो गया, संकर्षण, इनका भी अर्थशास्त्र में उल्लेख किया गया है। इसके पहले हमने देखा था कि किस प्रकार से जो है आ, इनके जो है नाम दिए गए हैं, मंदिरों में जो मूर्तियां स्थापित करती थी उनके भी यहाँ पर नाम मिलते हैं। आगे है मंदिरों की संपत्ति की देखरेख तथा उसकी व्यवस्था के लिए पृथक अमात्य की आमात्य की नियुक्ति की जाती थी। तो मंदिर स्थापित करने की शुरुआत यहाँ पर होती नजर आती है, हमें मूर्तियाँ भी यहाँ पर देखने को मिलती है। अब उसकी देख रेख के लिए भी एक अलग तरीके के अमात्य को यहाँ पर नियुक्त किया जाता था, जिसको देवा देवताध्यक्ष कहा जाता था। देवताध्यक्ष का मतलब है जो मंदिरों की देखरेख करे। पतंजलि का मानना है कि धन के लिए देवताओं की प्रतिमाएँ बनाकर बेची जाती थी। तो पाचन, पतंजलि जो है वो यहाँ पर एग्जाम्पल देते हैं कि देवताओं की प्रतिमाएँ बनाकर इस समय क्या है, बेची जाती रही होंगी धन के लिए वो भी। अशोक के सातवें अभिलेख में आजीवक संप्रदाय की चर्चा मिलती है। तो अशोक के सातवें अभिलेख में हमें आजीवक, जो कि उस समय का एक संप्रदाय चल रहा था उस समय मौर्यकालीन में, तो अशोक के सातवें अभिलेख में हमें चर्चा मिलती है आजीवक संप्रदाय की। आगे बात करेंगे अशोक के काल में विभिन्न धार्मिक समूहों का निम्नांकित रूप से विभाजित था, ब्राह्मण, श्रामण, बौद्ध, आजीवक। आगे अशोक ने गया के पास बराबर की गुफाओं, पहाड़ियों की गुफाओं में आजीवक संप्रदाय को प्रदान करने प्रदान की और उसके पौत्र जो कि दशरथ, इन्होंने भी नागार्जुन पहाड़ियों को किसको दान दिया था, तो आजीवक संप्रदाय को दान दिया था। अशोक ने बराबर की गुफाएँ और दशरथ ने नागार्जुन गुफाओं को आजीवकों को दान में दिया था। आगे है अशोक के काल में पाटलिपुत्र में मेगा मेगालिपुत्र तिस्य की अध्यक्षता में तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि तीसरी बौद्ध संगीति कब हुई थी, अशोक काल में हुई थी और इसके अध्यक्ष मोगलातिपुत्र तिस्य थे और कहाँ पर हुई थी, ये पाटलिपुत्र में हुई थी। इसके उपरांत यहाँ पर ये निश्चित किया गया इस तीसरी अध्यक्षता तीसरी बौद्ध संगीति में कि यहाँ पर क्या है, बहुत सारे देशों में धर्म, बौद्ध धर्म को प्रचार भेजने, बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए हमें देश विदेशों में क्या है, अपने दूत भेजने चाहिए। तो यहाँ पर ये डिसाइड हो गया था और महावंश में इसकी सूची भी मिलती है कि धर्म प्रचार के लिए दूत भेजे गए थे, जैसे मज्झिंग कश्मीर और गंधार में भेजे गए थे, महारक्षित जो है यवन देश में भेजे गए थे, मज्झिम जो है हिमालय देश में, धर्मरक्षित अपरांतक या कोंकण वाला जो क्षेत्र है वहाँ धर्मरक्षित गए थे, महारक्षित गए थे महाराष्ट्र में, महाधर्म रक्षित गए थे महाराष्ट्र में, महादेव जो है महेश मंडल जो है मैसूर और मंधाता में गए थे, रक्षित जो है बनवासी उत्तरी कन्नड़ में गए थे, सोन और उत्तर जो है सोन तथा उत्तर में सुवर्ण भूमि और महेंद्र और संघमित्रा जो है वो श्रीलंका में गए थे। तो यहाँ से भी जो है एग्जामिनर जो है क्वेश्चन बनाता है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये वाला फैक्ट है। तो ये हुआ हमारी बौद्ध कालीन धार्मिक स्थिति। I hope I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और अगले वीडियो में, जो कि होगा हमारा या तो अशोक का धम्म होगा या फिर मौर्यकालीन मूर्ति कला या मूर्ति कला स्थापित कला से संबंधित होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।